हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग किसी मुकाबले को कवर नहीं करने वाले हैं। आज की वीडियो बेसिक होने वाली है। मतलब कि बहुत सारे लोगों का मुझसे ये मैसेज आता है और मतलब अगर आप लोगों ने थंबनेल देखकर वीडियो पे क्लिक किया है तो बिल्कुल सही वीडियो पे आप लोग आए हो। और आप लोग इसे इतना मैं ज़रूर बोल सकता हूँ कि अगर ये वीडियो विदाउट स्किप किए हुए आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखोगे तो आप लोग मतलब अगर dream11 में लॉस में जाते हो तो मतलब कहीं ना कहीं इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा नहीं है कि मैं ये नहीं कहूँगा कि आप लोग मतलब प्रॉफिट में ही रहोगे, कंफर्म गारंटी नहीं दूंगा, लेकिन आप लोगों को इतना कह सकता हूँ कि जो टिप्स मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा ना भाई, अगर आप उसको फॉलो करते हो ना तो नाइन्टी परसेंट चांसेज है कि आप मतलब लॉस में नहीं जाओगे, ठीक है। तो क्या टिप्स है, सब बेसिक नॉलेज आप लोगों को वीडियो में बताऊंगा, ऐसी चीज़ें जो आप लोगों को मतलब किसी ने नहीं बताया होगा। तो आप लोगों के लिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। बाकी देखो स्टार्टिंग में एक बात बता दूँ कि मैं टीम वगैरह भी प्रोवाइड कराता हूँ, मैच प्रिडिक्शन की वीडियो वगैरह भी डालता हूँ, तो आप लोगों को मेरे चैनल पे आना है तो आ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में telegram का भी लिंक होगा, आ जाना। बाकी क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर सर्च करके भी आ सकते हो। बताता चलो ये मेरा सेकंड बैकअप चैनल है, तो इस वजह से आप लोगों को यहाँ पे सब्सक्राइबर कम देखने को मिल रहे होंगे। चार नवंबर और छः जून का मैसेज चेक करके आ जाना आप लोग, बाकी आना चाहोगे तो। और बिल्कुल यहाँ पे आप लोगों को फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है, तो इस वजह से फ्री का आप लोगों को यहाँ पे बैनर वगैरह देखने को मिल रहा है। तो कोई अगर मेरे नाम से पेड टीम वगैरह देता है तो आप लोग बिल्कुल मत जाना, समझ जाना वो गलत चैनल है, तो आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। चलो दोस्तों वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ना भाई, बहुत सारे लोग हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका मेरे इंस्टाग्राम, फेसबुक, मैसेंजर, हर जगह पे मतलब सोशल मीडिया पर मैसेज आता है कि भाई मैं दो साल तीन साल से फैंटेसी खेल रहा हूँ, dream11 खेल रहा हूँ, लेकिन मैं प्रॉफिट में आता हूँ आता ही नहीं हूँ, मैं हमेशा लॉस में जाता हूँ। तो मतलब ऐसा क्या है कि आप लोग लॉस में जाते हो? और मैं आपको बताता चलूँ, ये सिर्फ एक इंसान के साथ नहीं होता भाई, 95% यूज़र ना dream11 से लॉस में ही जाते हैं और सिर्फ 5% यूज़र ही dream11 से प्रॉफिट में रहते हैं। वो 95% कौन है मैं आप लोगों को अभी बता दूंगा। देखो सबसे पहले ना भाई, आपको dream11 खेलना चाहिए या नहीं खेलना चाहिए, ये आप पहले देखे कहाँ से, ये ये पहले खुद से आप क्वेश्चन करो। ऐसा तो नहीं है कि आप किसी का देखा देखी खेल रहे हो, या फिर ऐसा तो नहीं है कि आपने टीवी पर ऐड देखा है कि मैंने एक दिन एक रुपये लगाया एक करोड़ जीत गया, कुछ इस प्रकार के आप ऐड तो देखकर नहीं ना आ रहे हो। अगर इस प्रकार क्या अगर आप लोग एडवर्टाइजमेंट के थ्रू dream11 खेल रहे हो तो आप लोगों को खेलना ही नहीं चाहिए, आप लोगों को छोड़ देना चाहिए भाई, क्योंकि ये सब जो होता है ना, लालच देना होता है, अट्रैक्शन देना होता है, ठीक है। ये सब बिल्कुल गलत बात है। एक रुपये में एक करोड़ जीत गए, ये वो हो सकता है आप जीत गए हो, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं कि अगर वो बंदा जीत गया तो आप भी जीत सकते हो, इस बात की कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो दूसरा कोई क्या कर रहा है इस बात से आप लोग मत dream11 खेलना। मेरा कहने का सेंस ये है, अगर मान लो कोई कपड़ा बेचता है तो उसको कपड़ा बेचने में हैबिट होगा, ज़रूरी है कि आप भी कपड़ा बेचोगे तो आप ही बेच सकते हो। उसको लुभाने का, ग्राहक को बुलाने का उसको तरीका मालूम होगा, किस तरह से अट्रैक्ट करना है लोगों को। तो अगर वो जिस काम में सफल है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं कि अगर आप भी उस काम में जाते हो तो सफल ही हो जाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग खुद के अंदर की स्किल्स पहचानो कि आप लोग मतलब क्या हो, ठीक है।
उसके बाद जैसे कि मैं अपने मुद्दे पे आता हूँ, जैसे बताने का सेंस ये है कि आप लोगों को मालूम कहाँ से चला है कि dream11 से पैसा कमाया जा सकता है। नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोग ऐसे होंगे ना जो मतलब कहा कही या सुना सुनी सुने होंगे कि भाई इस बंदे ने इतना जीता, इसने इतना जीता, तो वो ट्राई करने आते हैं। और टीवी पे भी एडवर्टाइजमेंट चलता है कि ये खेल वृत्त जोखिम के अधीन है और इसकी लत लग सकती है। तो आप अगर एक बार इसको खेल लोगे ना तो फिर आप लोगों को खेलने का मन करेगा ही करेगा, ठीक है। अगर मान लो अगर आप खेलते हो सौ रुपये जीत जाते हो तो सोचोगे अरे भाई सौ रुपये जीता हूँ, क्या मालूम किसी दिन एक लाख जीत जाऊँ, किसी दिन एक करोड़ जीत जाऊँ, तो आप उसको लगाओगे। क्या मालूम सौ रुपये आप हार जाओगे तो फिर कहोगे नहीं भाई सौ रुपये अगर हारा हूँ तो मैं अब इसका अपना लॉस रिकवर करूँगा। आप उस सौ रुपये को रिकवर करने में और भी पाँच सौ हार जाते हैं। तो कुछ इस प्रकार होता है, जीतोगे फिर भी आप लोगों को संतुष्टि नहीं मिलती है, हारोगे तब तो बिल्कुल नहीं मिलेगी कि क्यों मेरा पैसा गया है। सबसे पहले ना भाई dream11 खेलना किनको चाहिए, तो देखो सबसे पहले अगर आपका इनकम का स्रोत है, बहुत बड़े किसी लेखक ने कहा है कि अगर आप सोते हुए पैसा नहीं कमा सकते हो ना तो आप जाग कर ज़िंदगी भर काम करके भी पैसे नहीं कमा पाओगे, ठीक है। आप सात से आठ घंटे की नींद लेते हो और उसमें आपको पैसा कमाना चाहिए। अगर ज़िंदगी में सक्सेस करना है, मतलब बड़ा आदमी बनना है, तो आपको उसमें पैसा कमाना चाहिए, ठीक। ये मेरा कहने का मतलब नहीं कि आप dream11 खेल के बहुत बड़े आदमी बन जाओगे, मतलब आप अपना मतलब कुछ सुविधा निकाल सकते हो। प्रॉफिट का मतलब यही है, ऐसा नहीं बोलूँगा कि बहुत कुछ कर लोगे। वो एक नॉर्मल यूज़र के लिए नहीं होता, वो एक यूट्यूबर के लिए होता है, एक इन्फ्लुएंसर के लिए होता है, जो एडवर्टाइजमेंट करते उनके लिए होता है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र में आते हो, ठीक है, अब जैसे कि मैं हूँ ना, मैं एक नॉर्मल यूज़र नहीं हूँ भाई, क्योंकि मेरा यूट्यूब चैनल है, मेरी ज़िंदगी सिर्फ हार जीत पे डिपेंड नहीं है, ठीक। मैं यूट्यूब वीडियो बनाकर यूट्यूब से भी कुछ अर्निंग कर लेता हूँ, और मतलब आप लोग अगर मैं किसी एप्लीकेशन पे खेलने को कहता हूँ, आप लोग अगर मेरा रेफरल कोड यूज़ करते हो तो वहाँ से भी मेरी कुछ अर्निंग हो जाती है। तो मैं एक नॉर्मल यूज़र नहीं हूँ, लेकिन जो मेरी नाइन्टी परसेंट जनता इस वीडियो को देख रही है ना, वो एक नॉर्मल यूज़र होगी, जैसे कि मैं भी कभी हुआ करता था, आज से छः साल पहले की बात बता रहा हूँ, साल दो हज़ार सोलह की। मैं भी भाई ऐसा नहीं हूँ कि पैदा ही एक यूट्यूबर हुआ था, मैं भी एक आम इंसान था। तो मतलब करते करते एक्सपीरियंस लेते लेते मैंने अपना यूट्यूब चैनल भी बनाया, और यहाँ पे एक ग्रो भी एक चैनल हो गया था, वन लाख के समथिंग सब्सक्राइबर थे, जो कि कुछ स्ट्राइक इशू की वजह से डिलीट कर दिया गया था। खैर वो सब बात की बात है, हम लोग मुद्दे पे आते हैं। सबसे पहले ना दोस्तों देखिए, जो कि फर्स्ट पॉइंट है, फिक्स योर बजट. ये बताने का मतलब क्या है, कुछ लोग होता है ना भाई, जैसे कि काम करते हैं, किसी दुकान पे काम करते हैं और उनको सैलरी मिलती है दस हज़ार या फिर सैलरी मिलती है पंद्रह हज़ार, ठीक। अब दस हज़ार पंद्रह हज़ार आपको सैलरी मिल रही है, अब आप सोचो कि भाई इसमें से मैं पाँच हज़ार निकाल लेता हूँ dream11 खेलने के लिए। तो पहले आप सोचो भाई वो दस हज़ार, दस हज़ार पंद्रह हज़ार कमाने के लिए आप लोगों को तीस दिन बारह घंटे की या दस घंटे की कड़ी ड्यूटी करनी होगी, फिर आपको वो दस से पंद्रह हज़ार मिलेगा। और यहाँ पे आप लोग तीस दिन के बाद ड्यूटी करने के बाद सोचोगे कि नहीं मैं एक दिन में ही कमा लूँ, तो कमा भी सकते हो, बिल्कुल कमा सकते हो मेरे भाई।
आप तीस दिन काम करके दस हज़ार कमा रहे हो और कहीं ना कहीं आप एक मैच खेल कर भी दस हज़ार कमा सकते हो। लेकिन क्या आपको लगता है ये सही तरीका है? क्योंकि बहुत बड़ा रिस्क है भाई, इसमें बहुत ज़्यादा जोखिम है। आप आप ही अपनी मेहनत की कमाई समझ सकते होगे। दस हज़ार, पंद्रह हज़ार कमाने के लिए अगर आप तीस दिन काम करते हो और वो सिर्फ तीस मिनट में अगर आप अपने पैसे कमा गंवा देते हो तो आपको कितना बुरा लगेगा। ये आप गवाओगे, आपका पैसा है ना, और जिससे सामने वाले से बताओगे तो वो आपकी दर्द समझ सकता है, तो फिर आपको कितना दर्द होता है वो खुद आप ही समझ सकते हो। तो ऐसा भाई अगर आपके साथ होता है कि मतलब अगर आपका कोई फिक्स इनकम का स्रोत नहीं है, मतलब आपका कोई ऐसा नहीं है कि आपका और कहीं से पैसा आता है, एक्स्ट्रा मनी आता है, आप dream11 मत खेलो। मैं मैं जहाँ तक जानता हूँ, मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ। सारे लोग कहेंगे इस एप्लीकेशन पे खेल लो, उस एप्लीकेशन पे खेल लो, ये टीम लगा लो, वो टीम लगा लो, लोगों से नहीं मतलब है भाई। देखो मैं भी एक मतलब मिडिल क्लास से हूँ, तो मैं आप लोगों का मतलब समझ सकता हूँ फीलिंग। तो जहाँ तक मेरी राय है, आप लोग प्लीज़ dream11 मत खेलो। अगर आप लोग एक नॉर्मल घर से ताल्लुक़ रखते हो तो आप लोगों को नहीं खेलना चाहिए। अब किन लोगों को खेलना चाहिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता देता हूँ। देखो ऐसे लोग जिनका मतलब आ, मतलब काम भी नहीं करेंगे फिर भी उनका पैसा आएगा, होता है ना, जैसे कि आप कोई बिजनेस करते हो, आप घर पे रहोगे लेकिन आपका पैसा बन रहा है, आपकी स्टाफ काम कर रहे हैं, आपके लोग काम कर रहे हैं, आपका पैसा बन रहा है। तो ऐसा नहीं कि वहाँ से भी पैसा आ रहा है तो सारा आप dream11 में झोंक दो, ऐसा नहीं है। आपको ना सिर्फ फाइव टू टेन परसेंट अपना मतलब आ, सेविंग का सेविंग का नहीं, जो कि आप लोगों को एक्स्ट्रा रहता है वहाँ से आप लोगों को इसमें इन्वेस्ट करना है। जैसे कि मान लो, अब मान लो मंथली अगर आप आप पचास हज़ार रुपये कमाते हो, मान लो आपके बाल बच्चे हैं, उनका मान लो दस हज़ार रुपया उन लोगों में लगता है स्कूल का भाड़ा वगैरह ये सब, ठीक। मान लो उसके बाद तीस हज़ार आप अपना मतलब बैंक में रख देते हो, तो यहाँ से कितना गया, चालीस हज़ार यहाँ से हट गया, बचा आपके पास दस हज़ार। दस हज़ार में से भी ना पाँच हज़ार मान लो घर के राशन के लिए आप निकाल लो, बाकी के जो पाँच हज़ार बच रहे ना उससे आप लोग फैंटेसी खेल सकते हो। क्योंकि अगर वो जाएगा फिर तब भी आप लोगों को ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि आप लोगों ने मतलब सेविंग तो कर ही लिया है। तो वो जो पैसा है आप पहले उससे खेलना, बाकी जो ऐसा नहीं है कि आप कमा के आ रहे हो और उसी पैसे को आप जाकर वहाँ सट्टेबाजी में झोंक दो, ये सब बिल्कुल गलत बात होता है। तो सबसे पहले आप अपना बजट फिक्स करो, ठीक है। मैंने बता दिया बजट किस प्रकार से आप लोगों को फिक्स करना है और कौन से पैसे से आप लोगों को बजट फिक्स करना है। कभी भी सेविंग से आप लोग मत खेलो, ऐसे पैसे से मत खेलो जो कि मतलब अकाउंट में रखा गया हो, या तो फिर किसी मतलब अपने बच्चे के शादी के लिए रखा गया, या तो फिर किसी ऐसे काम के लिए रखा गया जो कि आप लोगों को कंफर्म ज़रूरत पड़ सकती है। तो ऐसे पैसे का कभी भी आप लोग उपयोग मत करना इन सट्टेबाजी एप्लीकेशन में, ठीक। उसके बाद मैं आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता चलूँ, डोंट प्ले एवरी मैच. ये क्या होता है, मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल वाइज यहाँ पे dream11 एप्लीकेशन ओपन करके बता दे रहा हूँ। देखो डोंट प्ले एवरी मैच का होता है ना, आप लोग हर मुकाबले को मत खेलो। अब हर मुकाबले से मतलब मेरा ये है आप लोगों को बताता चलूँ, अभी मतलब दस दिन पहले, आज देखो पंद्रह नवंबर है, तो अब नहीं मालूम आप मेरी वीडियो कब देख रहे हो। हो सकता है आप मेरी वीडियो सोलह नवंबर को देख रहे हो, एक साल बाद भी देख रहे हो, दो साल बाद देख रहे हो, तीन साल बाद देख रहे हो, पाँच साल बाद देख रहे हो, कब देख रहे हो ये मुझको नहीं मालूम, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ अभी दस दिन पहले, पाँच दिन पहले मतलब वर्ल्ड कप चल रहा था। तो वर्ल्ड कप में बहुत अच्छे अच्छे मुकाबले होते हैं, आप लोगों को भी मालूम है। एक मतलब मजा हुआ टूर्नामेंट है, एक आईसीसी द्वारा सर्टिफाइड टूर्नामेंट है, मतलब बड़े खिलाड़ी खेलते हैं, उसमें कोई भी फिक्सिंग वगैरह हो ही नहीं सकती है, कैमरे के सामने मैच चलता है। तो वो सब जो टूर्नामेंट होते हैं ना, आप लोग वैसे टूर्नामेंट खेलो। अब जो होता है ई सी एस टी टेन वगैरह होता है, आपको मालूम है इसमें फिक्सिंग होती है, आप, आप भी जानते हो भाई। ये सब जो टी टेन के जो dream11 के जितने टूर्नामेंट होते हैं ना, ये सब चूतिया टूर्नामेंट होते हैं, खेत खलियान में ये खिलाए जाते हैं, खिलाड़ी वहीं पर जाके मूतते हैं। ऐसे आप लोग टूर्नामेंट को कभी भी मत खेलना, बिल्कुल अवॉइड करना, ठीक है। कभी भी देखना, मैं भी कभी भी ऐसे टूर्नामेंट के वीडियो नहीं बनाता हूँ। कुछ लोग होते हैं क्रिकेट में मुकाबले नहीं रहते तो वो फुटबॉल खेलते हैं, हॉकी खेलते हैं, बेसबॉल खेलते हैं। अरे भाई जिस चीज़ में नॉलेज है वो करो ना। जैसे कि मैंने कहा, अगर आप कपड़े बेचने में नॉलेज है तो ज़रूरी थोड़ी कि आप लेबर का भी काम कर लोगे, सही नहीं पाओगे भाई, दिन भर की धूप मार देगा चक्कर, वहीं पर मर जाओगे। जिस काम में आपको नॉलेज है, हैबिट है, वो काम करो ना भाई, देखा देखी नहीं करो। अगर मान लो दो दिन क्रिकेट नहीं है तो वो परेशान हो जाते हैं कि अब करें तो क्या करें क्या। अरे भाई आराम से रहो, दो दिन फैमिली के साथ एंजॉय करो, टिप्स पे जाओ, दोस्तों के साथ घूमो, काम करो, और भी तो ज़िंदगी में काम है। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट बता देना चाहूँगा, देखो dream11 का एज अ करियर मत लेना भाई, as a career dream11 को कभी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि dream11 से कोई करियर होता ही नहीं है। जैसे कि मैं स्टार्टिंग में भी आप लोगों से कहा था, अगर आप कोई यूट्यूबर या फिर कोई ऐसा नहीं हो कि जिससे मतलब आप एडवर्टाइजमेंट करके पैसा कमा सको, तो जीत हार के कभी भी आप करियर नहीं बना सकते हो। किसी भी चीज़ में आप लोग गैम्बलिंग से करियर बना ही नहीं सकते। तो एज अ करियर आप लोग इसको बिल्कुल मत लेना, एज अ पार्ट टाइम थोड़ा सा पैसा आने के लिए आप लोग मान सकते हो, ठीक है। जाना भी होगा, ऐसा नहीं कि आएगा जा भी सकता है, तो एज अ करियर तो बिल्कुल मत लेना, ठीक। दूसरा पॉइंट होप आप लोग समझ गए होंगे कि सिलेक्टेड मैच ही खेलो, ऐसे मैच खेलो जो ऑफिशियली मैच हो। ऑफिशियली मैच जैसे कि मैंने बताया वर्ल्ड कप चल रहा था, या फिर ये वुमेन्स का बिग बैश लीग हो गया, या तो फिर ये बिग बैश लीग जैसे कि मैंने बताया, या तो देखो इंटरनेशनल मुकाबला, हाँ देखो ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड का, ये सब ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड ये जो इंटरनेशनल मुकाबले होते हैं ना, इसमें फिक्सिंग नहीं होता है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं तीसरा यहाँ पे जो कि मैंने टॉपिक लिखा हुआ है, ये देख सकते हो, if you have earned one day profit then don't play any single match. इसका आ, क्या मतलब है मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। देखो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ ना, जैसे कि मैंने आप लोगों से पहले कहा था आप अपना बजट फिक्स कर लेना, तो ठीक है, उसको बजट आप लोगों ने मान लो अपना फिक्स कर लिया। जैसे कि मान लो आपका बजट पाँच हज़ार है, ठीक है, अगर ये पाँच हज़ार है ना तो आपको पहले तो एक मुकाबले में और एक मतलब मैच में इन्वेस्ट करना ही नहीं है। अब इन्वेस्ट कैसे करना है, कौन से कॉन्टेस्ट खेलना है, ये सब आप लोगों को जानना है। तो मैंने एक इस पे ऑलरेडी वीडियो, पूरा पार्टिकुलर वीडियो इस पे एकदम इसी टॉपिक को कवर करके बनाया हुआ है, जिसका कि लिंक मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले आप लोग वो वीडियो देख लेना, ठीक है। मान लो आप लोगों ने वो वीडियो देख ली, अब उसके बाद जैसे कि आप लोगों का मान लो बजट पाँच हज़ार है, अब ये पाँच हज़ार है ना, तो आप लोगों को ये मतलब एक मुकाबले में नहीं इन्वेस्ट करना है, कम से कम आप लोगों को इससे आठ से दस मुकाबले खेलने ही खेलने हैं।
अब सपोज मान लो आप लोगों ने मतलब एक मुकाबले में इस, इस पाँच हज़ार में से आप लोग छः सौ रुपये इन्वेस्ट करते हो, ठीक है। सपोज छः सौ रुपये आप इन्वेस्ट करते हो और एक दिन का अगर आप लोग एक हज़ार प्रॉफिट निकाल लेते हो ना भाई, अगर मान लो एक हज़ार प्रॉफिट निकाल लेते हो तो आपका पहले छः सौ रिटर्न आ गया, प्रॉफिट एक हज़ार हो गया। अब अगर प्रॉफिट एक हज़ार हो जाता है तो मान लो आपके वॉलेट में छः हज़ार रुपया हो जा रहा है, तो आप लोगों को इसमें ना ये नहीं होना, अति उत्साहित नहीं होना है कि मतलब अब छः हज़ार आ गया तो एक ही मुकाबले में इकट्ठे छः हज़ार लगा देना, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपके वॉलेट में एक हज़ार का प्रॉफिट आ गया, अब आप शांत हो जाओ, ठीक है। अब उस दिन में कोई भी मुकाबले आपको खेलना ही नहीं है भाई, क्योंकि एक हज़ार आने का मतलब कि अगर आप महीने में एक एक हज़ार रोज़ का इस तरह से कमाते हो तो आप तीस हज़ार आराम से कमा सकते हो। ऊपर से अगर आपका मतलब अच्छा कोई इनकम आने का ज़रिया है तो, तो और अच्छे से मतलब आप मंथली साठ हज़ार सत्तर हज़ार कमा ही सकते हो, ठीक है। इस तरह से आप लोग सोचो। तो मैं आप लोगों को एकदम बेसिक बता रहा हूँ भाई, अब इससे ईजी वे में आपको कोई समझा ही नहीं सकता है। तो अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोगों ने अपना दिन का प्रॉफिट निकाल लिया है छः सौ, सात सौ, आठ सौ, आप अपने बजट के अनुसार जितना मतलब लगाए हो और उसका अगर प्रॉफिट निकल जाता है तो आप लोगों को फिर कोई मुकाबले खेलने ही नहीं है। ये पॉइंट आप लोग नोटिस कर लेना, गांठ बांध लेना भाई इस पॉइंट को। कई लोग ये होते हैं ना कि लालच में आ जाते हैं कि जैसे मैंने बताया कि एक हज़ार जीत गए तो फिर सोचते हैं दूसरे मुकाबले में फिर इन्वेस्टमेंट करूँ, फिर वो हार जाते हैं, फिर कहते हैं नहीं हारा हूँ, फिर इसको रिकवर करते हैं, इत्तेफाक से फिर वो जीत जाते हैं। तो ऐसे ही करते करते पूरा दिन निकल जाता है। मालूम ये चलता है कि सुबह तक उसके वॉलेट में एक हज़ार रुपया था, शाम होते होते फिर एक ही हज़ार बचता है। तो ऐसा आप लोग बिल्कुल बेवकूफ़ी करना ही मत, ठीक। होप आप लोगों को तीसरा पॉइंट भी समझ में आ गया हो। अब दोस्तों सबसे आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है only play knowledgeable and selected match. जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा, आप लोग देखो वीडियो प्रिडिक्शन देखा करो, जैसे कि मैं वीडियो बनाता हूँ या फिर कोई भी यूट्यूबर जो कि आप लोगों के साथ लॉयल्टी से और रियल वीडियो आप लोगों को बताता है, अच्छी बात बताता है, आप उसको फॉलो कर दो और कभी किसी से भी पेड टीम मत लेना, ठीक है भाई, क्योंकि कोई भगवान नहीं होता है। ये खिलाड़ी खुद भी नहीं जानते हैं कि अगर वो पिच पे खेल रहे हैं तो आज के मुकाबले में कितना रन बनाएंगे, तो टीम देने वाला क्या प्रिडिक्ट कर सकता है भाई। तो ऐसा बेवकूफ़ी कभी मत करना, पेड टीम किसी से मत लेना। उसके बाद वीडियो आप लोग किसी की भी देख लो, अच्छी वीडियो जो आप लोगों को लगे, ये नहीं कह रहा हूँ मेरी वीडियो देखो, किसी का भी देख सकते हो। बाकी मेरी चैनल पे भी आप लोगों को मैच प्रिडिक्शन की वीडियो मिल जाती है, तो अगर, अगर आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। उसके बाद फुल नॉलेज ले लो। उसके बाद आप लोग मैच सिलेक्ट करो भाई, जैसे कि मैंने कहा इंटरनेशनल मुकाबले देखो या फिर डोमेस्टिक मुकाबले देखो। डोमेस्टिक में आ, मतलब ऑफिशियली डोमेस्टिक मुकाबले जैसे अपना आईपीएल हो गया, पीएसएल हो गया, बीबीएल हो गया, वुमेन्स का बीबीएल हो गया, ये सब सीपीएल वगैरह, ये सब ऑफिशियली मुकाबले, यहाँ पे कभी भी फिक्सिंग नहीं होती है। लेकिन ये सब मुकाबले आप लोग कभी मत खेलना जो कि dream11 के टीटीएन मुकाबले होते हैं। बाकी अगर क्रिकेट की नॉलेज है तो क्रिकेट ही मुकाबले खेलो, ठीक है, कबड्डी मत खेलो, फुटबॉल मत खेलो, जिसकी नॉलेज है वही खेलो। भले से आपको अगर कोई telegram पे टीम देता है आप उसकी टीम से मत खेलो, अपनी नॉलेज पे खेलोगे, अपनी बेसिक पे खेलोगे ना तो आप लोगों को बहुत मजा आएगा। जीतना दूसरी बात है, लेकिन आ, आप लोग अर्न करो या हारो या कुछ भी हो, एक अपनी नॉलेज पे खेलोगे ना, प्लेयर्स को बैक करोगे तो आप लोगों को दूसरा आनंद आएगा।
कई बार ऐसा होता है कि मान लो आप लोगों ने किसी एक खिलाड़ी को लिया, फिर आप किसी की टीम देखते हो, आपका माइंड सेट डाइवर्ट होता है, फिर कहते हो नहीं भाई अगर उसने वो लिया तो मैं भी वही लूँगा, आप लोग चेंज कर लेते हो। बाद में मालूम चलता है जिस खिलाड़ी को मतलब किसी अदर फैंटेसी यूट्यूबर ने लिया है वो कुछ नहीं कर पाता है, और जिस खिलाड़ी को आपने अपनी टीम में लिया होता है वो अगर बॉलर है तो तीन से चार विकेट इकट्ठे निकाल देता है, या बैट्समैन है तो साठ सत्तर रन कर देता है। बाद में आप लोगों को पछतावा होता है भाई इसको मैंने क्यों हटाया, काश मेरी टीम में होता, काश ये होता है वो होता, काश क्यों अगर मगर जब आप लोग अपने मन में आए ना तो समझो आप लोगों ने कुछ भूल कर दी है। तो ऐसा कभी मत करना, आप अपनी गट्स फीलिंग पे खेलो। अगर हार भी जाओगे तो कोई आपको उसमें ना पछतावा नहीं होगा कि हाँ मेरी जो मन थी, अगर लॉजिक था तो मैंने उस टीम में अपने खिलाड़ी को लिया है। तो ऐसा करना भाई, फैंटेसी में हमेशा आप लोग प्रॉफिट में रहोगे। तो होप जितनी भी मैंने आप लोगों को टॉपिक बताई आप लोगों को अच्छे से समझ में आया हो तो इसके लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। बाकी जो लोग चैनल पर होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। बाकी एक मेरा वीडियो का प्लेलिस्ट भी है dream11 tips and trick, जिसपे मैंने इसी प्रकार की और भी सारी और भी कई टॉपिक को कवर करके वीडियो डाली है, आप लोग उन वीडियो को भी जाके देख सकते हो। तो होप वीडियो अच्छी लगी तो आप लोगों ने इतना काम कर दिया होगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ। बाकी मैच प्रिडिक्शन वीडियो भी आती है मेरे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी बताता चलूँ, अगर आप लोग यहाँ पे नहीं हो जो कि मेरे telegram का चैनल, तो आ जाना, जिसका लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। सेकंड चैनल है, बैकअप चैनल है, तो इस वजह से सब्सक्राइबर कम दिख रहे हैं। और क्रिक टू फाइव एट जीरो भी लिख कर सर्च करके आ सकते हो। इससे पहले यहाँ पे एक लाख के समथिंग सब्सक्राइबर हुआ करते थे, यूट्यूब पे भी वही था। जल्दी से आप लोग सब्सक्राइबर यार करवा देना। बाकी सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना। आना फ्री टीम आप लोगों को बिल्कुल प्रोवाइड कराई जाती है। और वुमेन्स का जो अभी बिग बैश लीग चल रहा है ना भाई, उसमें अपनी 90 परसेंट विनिंग रेशियो चल रही है। जो लोग यहाँ पे होंगे ऑलरेडी बहुत इंजॉय कर रहे होंगे, आप नहीं हो आ जाना, थोड़ा सा लॉस होगा लेकिन आ जाना। लॉस क्या, आपको टीम कॉपी पेस्ट करने को कभी नहीं बोलता हूँ मैं, यहाँ पे गाइडेंस बताता हूँ आप लोगों को, टिप्स बताता हूँ कौन से खिलाड़ी किन सिचुएशन में आपकी टीम में अच्छे परफेक्ट हो सकते हैं, ये सब आप लोगों को गाइड करता हूँ, तो इसके लिए बुला रहा हूँ। तो चलो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर देना। तब तक के लिए आप लोगों को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाकी जय हिंद।